हाय फ्रेंड्स, आज का जो नाश्ता है वो है प्रोटीन से भरपूर हेल्दी यम्मी एक रेसिपी, जिसे आप बच्चों के टिफिन हो या फिर ऑफिस के लंच बॉक्स और डिनर के प्लेट में भी सर्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले एक बोल ले लेंगे, उसमें ऐड कर देंगे एग। तो एग को यहाँ पे ऐड करने के बाद थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और साथ में जाएगा स्वाद अनुसार नमक। तो यहाँ पे मैं आधा छोटी चम्मच नमक ऐड करके इसे हम अच्छी तरह से विस्क की मदद से फेंट लेंगे। बहुत ही अच्छी तरह से इसे फेंट लेंगे। ये जब अच्छी तरह से फेंटना हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ कप मैदा। तो यहाँ पे आप आटे से भी इसे बना सकते हैं, लेकिन मैदा से ये और भी ज़्यादा टेस्टी होगा। तो चलिए यहाँ पे हम मैदा हाफ कप ऐड करके इसे भी अच्छी तरह से एक स्मूथ सा liquid dough बना के रेडी कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कुछ मिनट मिक्स करने के बाद ही बहुत ही स्मूथ हो गया है, लेकिन ये थोड़ा सा गाढ़ा है, इसलिए हम इसमें ऐड करेंगे हाफ कप मिल्क। तो मिल्क यहाँ पे नॉर्मल टेम्परेचर का है, ना ज़्यादा ठंडा ना ज़्यादा गर्म। तो यहाँ पे मिल्क ऐड करने के बाद इसे हम अच्छी तरह से फिर से फेंट लेंगे। तो ये हमारा liquid dough बन के रेडी हो गया है। तो ये देखिए इसका कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से रहेगा। तो ये हमारा डो रेडी हो गया है। अब आते हैं नेक्स्ट स्टेप पे, इसे रख देते हैं साइड में। तो यहाँ पे हम बनाएंगे फीलिंग्स। तो ये जो परोठा है इसका फिलिंग के लिए मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ बॉयल एग। बॉयल एग को हम अच्छी तरह से चॉप्ड कर लेंगे, बारीक से चॉप्ड कर लेंगे ताकि ये एकदम छोटा-छोटा हो जाए। तो यहाँ पे हम एग को चॉप्ड कर लिए हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो थोड़ा सा नमक हम इसमें ऐड कर रहे हैं, पराठा में नमक है। नमक ऐड करने के साथ ही काली मिर्च ऐड कर देंगे, साथ ही चिली फ्लेक्स ऐड कर देंगे और उसके बाद फ्रेश धनिए के पत्ते भी इसमें ऐड करके अब ऐड करेंगे सॉस। तो यहाँ पे मैं टोमेटो सॉस यूज़ कर रही हूँ दो चम्मच। अब इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड, ये जो नाश्ता है ये बच्चे को बहुत ही पसंद आने वाला है। आप लोग घर पे एक बार ज़रूर इसे ट्राई करें। इससे पहले भी और भी कई सारे नाश्ते रेसिपी मैं आप लोग के साथ शेयर कर चुकी हूँ, सारे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए अब है पराठे को बनाने की बारी। तो सबसे पहले एक पैन ले लिए हैं, उसे हम ऑयल से ग्रीस कर लिए हैं, रिफाइंड ऑयल लिए हैं। अब इस liquid dough को इसमें ऐड करके चारों तरफ से फैला लेंगे। जी हाँ, आज मैं liquid dough से स्टफ त्रिकोण एक पराठा आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ, जो कि बहुत ही टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी है। तो चलिए अब इस तरह से जब ऊपर में थोड़ा सा सूख जाए तब हम लोग जो एग का स्टफिंग रेडी करके रखे थे वो इसमें ऐड करके इस तरह से हम त्रिकोण शेप में इसे फोल्ड कर देंगे।
आप चाहे तो स्क्वायर शेप में भी फोल्ड इसे कर सकते हैं, लेकिन त्रिकोण में ये देखने में भी सुंदर लगेगा और बच्चे लोग टिफिन एकदम खाली करके घर आएंगे। तो चलिए इस तरह से इसे फोल्ड करके हम दोनों साइड में ऑयल लगा के इसे फिर से एक बार फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम लो में रख के इसे फ्राई करें और आप चाहे तो सरसों का तेल में भी इसे बना सकते हैं, लेकिन रिफाइंड ऑयल से बनाने से ये और भी ज़्यादा हेल्दी होगा। तो इस तरह से दोनों साइड अच्छी तरह से जब पक जाए तो इसे निकाल के गर्मा गर्म चाय, कॉफ़ी, चटनी या फिर सॉस के साथ सर्व कर ले। सो फ्रेंड, आशा करती हूँ आज का ये स्टफ त्रिकोण पराठा आप सबको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले। Thank you.